पिया मोदी और सीयम ने घटा पर गहरा शूक व्यक्त किया, देखे हाई हादसा सुभह सुभह जब लोग नीन के आगोश में थे तो नाव के हाईवे पर कुछ लोगों के लिए काल दोड रहा था बिहार के शिवहर से एक डबल डेकर बस की तरफ आ रही थे गहरी नीन में थे, लेकिन उनमें से कुछ लोगों को क्या पता था कि वो अपने अंतिम सफर पर निकले हैं उन्नाव के लखनाव आगरा एक्सप्रेस वे पर ये हादसा हुआ हादसे के पीछे ओवर्टेक जा रहा है बस के ड्राइवर ने टैंकर को ओवर्टेक करने की कोशिस की कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ड्राइवर को जबकी भी आ रही थी कंटेनर को ओवर्टेक करने की कोशिस में बिगड़ गए अंकर था कि बस के तो परखचे ही उड़ गए टैंकर भी बुरी तरह चती का रहा है लगते ही बस पल्टी खाई टकर की आवाज दूर तक सुनी गई सुभह करीब सबाब पाजे ये हाद पुकार मच गई कई लोगों की आवाज तो शोर के साथ ही दब गई हादसे की जो तस्वीरे सामने आई वो रूप कपाने वाली इसके अफरा कई अपनी जान गवा चुके थे वही कुछ यात्रियों को तुरंत मदद की ज़रूरत थी राहत बचाओ की टीम मौके पर पहुँची सामने जो मंजर देखा उससे सभी लोग सीहर गए कई लोग दम तोड़ चुके थे मिर्थकों में चोध्य पुरुष, तीन महिलाए और एक बच्चा शामिर मिर्थतर बिहार रहने वाले बताए जाए जाए खायलों में से पाँच लोगों को लखनओ के ट्रॉमस सेंटर रेफर किया गया पूरे देश को जखजोर दिया पीम ने सडक हादसे पर दुख जताया है हादसे में मारे गए लोगों के परिजतरी पर दिये जाएंगे पीम का पोस्ट भी सामने आया है इसमें लिखा है और नौ में हुई उनके पृति मेरी समवेदनाए इश्वर उन्हें इस कठिन समय में संबल प्रदान करे इसके सामने में घायलों के जल्द पर गहरा शोक चताया है मिर्थकों के परिजनों को सांतुना दी है घायलों के उचित इलाज कराने के निर्देश दिये हैं ये बात भी सामने आ रही है कि बस के कागजों में मिला पता फरजी निकला है बस महोबा के किसान के नाम पर रजिस्टर्ड है जबकि दिल्ली से इस बस का संचालन हो रहा था जाच में बस का परमिट और बीमा भी नहीं मिला है पुलिस हाथसे की जाच परताल कर रही है हाथसे के पीछे बड़ी लापरवाही सामने आई है और उसका नतीजा ये हुआ कि कई घरों ने अपने सदस्यों को खो दिया उन्नावसे न्यूजे टीम के लिए अरुज गुपता की रिपॉर्ट